किसी का भी सरकार हो, जनता को इंसाफ चाहिए, जनता को सुरक्षा।
हम्म। साथियों नमस्कार, आप देख रहे हैं नेशनल जनमंच बलराम कुमार के साथ और इस वक्त हम रोहतास जिला के इंद्रपुरी थाना क्षेत्र के मीठोपुर गांव में हैं। आपका क्या नाम है?
कमलेश कुमार।
कमलेश जी, ये घटना जो जो घटना घटी है उस वो आपकी बेटी थी?
हाँ, बेटी थी।
क्या नाम था?
nitu kumari.
कितना क्लास में पढ़ती थी?
बीए पार्ट वन की परीक्षा दी थी।
कितने बाल बच्चे हैं आपके?
दो लड़की एक लड़का था।
दो लड़की। ये बड़ी थी या छोटी थी?
मेरी मंजिल थी।
मंझिल थी। हाँ, आप ये बताएंगे कि जो घटना घटा, इस घटना घटने से पहले आपको कब जानकारी हुआ?
घटना से जन घटना से पहले तो
हम्म
घटना जब ही क्या हम बताएं कि घटना ही बहुत दुखद घटना है।
हम्म
इसको किसी मोबाइल इस पर बात करके उसको कोई बुलाया क्या कि कैसे मोबाइल से बात की अपना।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा, किसी व्यक्ति से बात की है, कोई व्यक्ति मतलब अनजान पर्सन से?
हाँ हाँ, वो बात हुई होगी अपना वो कहाँ बुलाया लोग, कहाँ गई वो मुझे मालूम नहीं कहाँ बुलाया क्या किया वो लोग।
हम्म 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 हम्म।
जो बुलाया होगा वही घटना किया होगा।
तो वो अपने पास फ़ोन रखती थी थी उसके पास कि आपके पास फ़ोन था?
हमारे पास रहता था, उसको भी चलाती थी, हमारे पास भी रहता।
अच्छा अच्छा, मैंने घर का फ़ोन था। हम्म हम्म।
हाँ, घर का।
तो फिर जब नहीं लौटी तो आपको लगा कि मैंने हाँ हाँ।
हमें इधर उधर पता करने लगे, किधर गई क्या हो गई।
अच्छा अच्छा अच्छा।
तीन बजे मैंने स्विच ऑफ मोबाइल बताने लगा तो हम पूछे इधर उधर कि कहीं पता लगा नहीं, नहीं पता चला।
हाँ हाँ। क्या आपको संदेह भी है कि इस घटना को लेकर के कि आखिर कोई व्यक्ति से बात करता था या ये करती थी या मैंने कुछ उस तरह का मैटर था?
वो तो मोबाइल से जो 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 बात की है, जो अथी होगा निकलेगा अथी वो तो, वो तो पता चल जाएगा सभी क्या किससे बात करें।
हाँ हाँ। अच्छा अच्छा, आपके पास कोई जानकारी नहीं है?
नहीं, हमारे पास कोई जानकारी।
तो क्या नाम है?
उमेश कुमार।
उमेश जी, इस तरह का घटना हुआ, आपको तो कुछ जानकारी होगा?
नहीं, हम लोग के तो कुछ और जानकारी नहीं था, हम लोग के तो तीस तारीख को मालूम पड़ा।
हम्म हम्म।
जी।
तीस तारीख को मालूम चला, कैसे पता चला आपको?
जी, बॉडी वो भतीजा आया था, वही बताया कि मतलब ऐसा ऐसा घटना हुआ है, सुबह चलना है थाना पे, तब हम लोग को पता हुआ।
हम्म हम्म एफ आई आर आप लोग द, कर दर्ज किए, वो भाई जी किए आपके।
भाई जी करे थे। जी।
कितने तारीख की घटना है?
ये सत्ताईस तारीख को निकली है घर से।
लड़की गुम सत्ताईस को हुई।
जी।
हाँ।
उसके बाद उनतीस तारीख को एक एफ आई आर कराए हैं।
एक दिन बाद।
जी।
हाँ।
तीस तारीख को बॉडी मिला।
हम्म तीस तारीख को बॉडी मिला।
जी।
कहाँ मिला बॉडी?
बॉडी हम लोग के sasaram मिला, सदर अस्पताल से।
sasaram सदर अस्पताल से। लेकिन वो लड़की कहाँ मिली?
वो मिली नहर में, वो अगड़ेर थाना।
अच्छा, वहाँ नहर क्रॉस की है वहाँ से, उसी नहर में था।
जी। जी जी। जी, उसी नहर से निकल रहा था तो अगड़ेर थाना निकाल के अप, अपना लवारिस में पोस्टमार्टम कराया।
अच्छा, फिर प्रशासन आपको खबर किया?
उसके बाद हम लोग को पता चला। जी, एफ आई आर कराने के बाद उसके बाद तीस तारीख को हम लोग को पता चला तो गए हम लोग को बॉडी देखे तो कब बॉडी से पहचान नहीं हो रहा था, उसके कपड़ा से पहचान किया गया।
हाँ। हम्म हम्म
उसके बाद चार बजे के आसपास में हम लोग बॉडी मिला तो लेके आए, उसका दाह संस्कार किया गया।
हम्म हम्म
उसके बाद अपना जो प्रक्रिया है हो रहा है।
हम्म। तो तीस तारीख को आप लोग को खबर मिला तो आप लोग गए, क्या चाहते हैं आप?
जी जी।
क्या चाहते हैं, जो जैसे ये घटना जो किया है उसको सख्त सज़ा दिया जाए, फांसी की सज़ा दिया जाए।
हम्म क्या चाहते हैं सर आप?
मांग यही है कि जिसे मतलब अपराध किया है उसके साथ भी अपराध वैसा ही हो, उसका कुर्की अरेंट किया जाए, उसका भी जो सज़ा है फांसी का सज़ा दिया जाए।
देखिए, ये पहली घटना नहीं है, इससे पहले नबीनगर में भी घटना घटी, श्रेया हत्याकांड, उसको लेकर के काफ़ी लोग जब जन आंदोलन खड़ा किए तब उसको गिरफ्तार किया गया। अगर इस तरह का घटना हो रहा है पूरे बिहार में तो कहीं ना कहीं बिहार के पुलिस, यहाँ की लॉ एंड ऑर्डर फेल है और हमारे जो लोग हैं लगातार जो है से इस घटना के शिकार हो रहे हैं। इस तरह की घटना का महिला शिकार हो रही है, पुरुष शिकार हो रहे हैं और कई घटना इस तरह के सामने प्रतिदिन कुछ न कुछ घटनाएं सामने आ रही है। प्रशासन को इस पर संज्ञान लेने की आवश्यकता है और इस तरह की घटना पे कड़ी से कड़ी कार्रवाई करने की ज़रूरत है। आ, हम सब चाहते हैं कि नीतू को न्याय मिले और न्याय प्रशासन जो है उस पर कड़ी कार्रवाई करे और सख्त से सख्त उस पर कार्रवाई हो और जल्द से जल्द जो है इस घटना का पर्दाफाश हो कि यह घटना कैसे घटी और इस घटना में कौन कौन से जो लोग हैं संलिप्त हैं।
ग्राम पंचायत बैरिया के मैं मुखिया प्रतिनिधि हूँ और मुझे जैसी इस घटना का मालूम हुआ तो मैं वहाँ से आया हूँ और उनके परिजन से मिलने आया हूँ।
हम्म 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 हम्म
चूँकि किसी भी लड़की के साथ अगर इस तरह के समाज में घटना घटता है तो हम लोग बड़ा उससे चिंतित हो जाते हैं, चाहे किसी भी परिवार की बच्ची हो।
हम्म हम्म जी।
और मैं आपके चैनल के माध्यम से बता देना चाहता हूं कि रोहतास जिला के प्रशासन, पुलिस पदाधिकारी से मैं कहना चाहता हूं कि आप इस घटना को जितना जल्दी उद्भेदन करें और नहीं तो फिर नबीनगर जैसा श्रेय श्रेया के जो घटना का जो आंदोलन हुआ, बाध्य लोग नहीं करे और प्रशासन ऐसा नहीं सोचे कि जब तक लोग इस घटना के लिए रोड पर नहीं उतरे, बड़ा बड़ा आंदोलन नहीं करे, तब तक इस घटना की जांच नहीं हो।
हम्म हम्म हम्म।
प्रशासन इस इस मंसूबा को दिमाग से हटा दे और प्रशासन अपने स्तर से उच्च स्तरीय टीम को गठन करके इस घटना को जांच पड़ताल करके और जो भी इस घटना में संलिप्त है उसको कड़ी से कड़ी कानूनी कार्रवाई किया जाए और एक उच्च स्तरीय उसको पनिशमेंट दिया जाए।
क्या कहेंगे, ये लगातार बिहार की जो स्थिति है गड़बड़ नज़र आ रही है, लगातार कहीं ना कहीं इस तरह की घटना घट रहा है और इस पर अंकुश नहीं लगते हुए दिख रहा है।
अंकुश नहीं लगने का इसमें मुख्य कारण है कि सरकार की जो रवैया है वो अच्छा नहीं है। रवैया अच्छा नहीं रहने का रीज़न है कि जितने भी थाने बनाए गए हैं, जो थाने में पुलिस प्रशासन है, उन लोग को काम जो पब्लिक के सुरक्षा होना चाहिए उसमें ना दे करके पूरा पुलिस प्रशासन जो है वो एक दारू के पीछे, एक गाड़ी के पीछे, बालू गाड़ी के पीछे दिन रात उसी के टेकअप करते रहता है। पब्लिक सुरक्षित है कि नहीं, पब्लिक के साथ क्या हो रहा नहीं हो रहा, प्रशासन के, प्रशासन जिसलिए प्रशासन को लगाया गया है उस काम में प्रशासन कभी भी मनो उस तरह का अपना त्वरित कार्य नहीं कर पा रही है। तो मैं बिहार सरकार से भी कहना चाहूँगा कि अगर जिस भी ज़िला का हो, जिस भी थाना के अंदर जो भी प्रशासन हो, अपने क्षेत्र को एनी टाइम अपनी थाना के माध्यम से वो क्षेत्र को सुरक्षा मुहैया कराए और अधिक से अधिक लोगों को इस तरह से बर्बरता घटना से रोकने का प्रयास भरपूर करें।
बिहार में लगातार इस तरह से घटना घट रहा है और उस घटना से लोग आहत हैं और लोग जो है से उससे त्रस्त हैं। प्रशासन को इस पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई करनी चाहिए, सख्त सख्त कार्रवाई करने की ज़रूरत है और इस पर संज्ञान लेने की ज़रूरत है।
मैं तो यही कहना चाहूँगा कि मीठोपुर के जो nitu kumari के जो घटना, मीठू कुमारी के जो साथ घटना घटा है, इसमें जितना जल्द से जल्द मतलब पुलिस कार्रवाई करके इसको मतलब जो कार्रवाई करके जो
हम्म। जी। हम्म। न्याय मिलना चाहिए।
न्याय मिलना चाहिए।
प्रशासन को मतलब चाहिए कि जल्द से जल्द कार्रवाई किया जाए।
नीतू जो लड़की का जो घटना किया है उसको जल्द से जल्द थाना के माने द्वारा इसको कड़ा से कड़ा सजा देकर के उपाय किया जाए,
हम्म। न्याय मिलना चाहिए।
न्याय मिलना चाहिए।
इस तरह की घटना लगातार हो रहा है, क्या कहेंगे?
हाँ, ये सब बुरी बेकार है,
और समाज में क्या प्रभाव पड़ रहा है इससे?
बहुत बुरी नज़र पड़ रहा है। समाज आगे हमारा विशेष क्या करेगा, आगे जितने नीचे जा रहा है हमारा बिहार का सरकार से मैं यही आग्रह करूंगा कि हमारे गांव के ऐसा कार्य से लेकर के इसका थाना का टाइट कीजिए कि जो कि हमारा इस चीज़ को जल्दी जल्द से जल्द न्याय मिलना चाहिए।
हम्म। ये, उस तरह की बहुत सारी समाज में लड़कियां हैं और किसी के साथ कोई दुर्घटना हो सकता है, तो उसको लेकर क्या कहेंगे?
हाँ। हो सकता है, बाकी तो वही कहेंगे जल्दी से जल्दी उनको पकड़ सकते हैं थाना के लिए, वो सुन नहीं रहे हैं जल्दी मैंने।
आप लोग कोई जो है से पहल किए हैं उस पर, प्रशासन से संपर्क किए, कोई दबाव बनाने की कोशिश किए?
पहले से हाँ समय वो किए हैं तो बोले हैं कि कर रहे हैं कर रहे हैं।
हम्म।
अभी बोलते हैं कि दो दिन के लिए टाइम लिए थे तो अभी फिर अभी आज बीत गए।
क्या प्रशासन बोल रही है? हम्म। कितना दिन घटना घटे हो गया?
वो वही आज कै तारीख हो गया है? सत्ताईस तारीख से घाटा हुआ है, आज तीन तारीख हुआ है, अब जोड़ लीजिए कितना हो गया।
तीन तारीख हो गया जी। हाँ,
प्रशासन अब
अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुआ है, कोई भी सूचना नहीं मिला है।
कोई नहीं आया अभी, नहीं नहीं कोई सूचना नहीं है अभी।
क्या नाम है आपका और कहाँ घर हुआ आपका?
अरुण कुमार। हमारा घर ग्राम गोड़ियारपुर, थाना कुटुम्बा, जिला औरंगाबाद।
अच्छा, औरंगाबाद घर हुआ आपका।
जी।
यहाँ रिलेशन है?
यहाँ रिलेशन है, लड़की का जीजा लगते हैं, nitu kumari का जीजा लगते।
अ, अच्छा, नीतू नीतू के जीजा हैं आप।
जी जी।
क्या अ, कैसी अ, जो घटना घटा, इस तरह का अ, जो घटना घटा है, इस पे क्या कहेंगे आप?
घटना बहुत निंदनीय है, पूरे बिहार इस घटना से शर्मसार है।
हम्म हम्म
इसकी कार्रवाई बहुत जल्दी होनी चाहिए। पुलिस जल्द से जल्द कार्रवाई करे, जो भी दोषी है उसको कड़ी से कड़ी सज़ा दे और उसकी धन संपत्ति को क्षतिग्रस्त किया जाए।
हम्म
यही हम मांग करेंगे कि प्रशासन जल्द से जल्द पकड़े और सीडीआर निकाले, सीडीआर के माध्यम से पकड़े, जो भी होगा जिस माध्यम से हो।
हम्म
अभी पोस्टमार्टम रिपोर्ट आया नहीं है। थाना द्वारा बोला गया, आज बात किए थे, समीर आए थे डेयरी से, पप्पू यादव पार्टी से, वो अभी बात किए थे थाना प्रभारी से।
हम्म हम्म
थाना प्रभारी बोले कि कल आपको पोस्टमार्टम का रिपोर्ट मिल जाएगा, परिवार को दे दिया जाएगा पोस्टमार्टम का रिपोर्ट।
हम्म हम्म
तो हमें लगता है पोस्टमार्टम की रिपोर्ट ही प्रशासन इंतज़ार कर रही होगी, क्योंकि सीडीआर से तो पता चल जाएगा कि कौन-कौन बात किया है, क्या है, बट जब तक पोस्टमार्टम रिपोर्ट नहीं आ जाता है तब तक प्रशासन भी कंफर्म नहीं होगा कि आखिर मौत हुआ कैसे हुआ।
अच्छा। हम्म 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 हम्म
पोस्टमार्टम रिपोर्ट बताएगा कि मौत कैसे हुआ, उसके बाद सीडीआर के माध्यम से प्रशासन पकड़ने की कोशिश करेगी।
हम्म हम्म
प्रशासन कोशिश कर रही होगी, ऐसी बात नहीं है, क्योंकि प्रशासन के ऊपर दबाव डाला गया है।
हम्म हम्म
सारे नेता बात किए हैं, अभी नागमणि कुशवाहा जी भी बात किए थे, आलोक मेहता जी भी बात किए थे, और भी ओम एक जेडीयू के नेता थे, वो भी मेरे से बात किए थे।
हम्म हम्म
बहुत सारे नेता से मुझे बात हुई। अभी उपेंद्र कुशवाहा भी आके गए, उपेंद्र कुशवाहा जी अभी आकर गए।
हम्म
क्या बोले, प्रशासन पे दबाव नेता लोग से डाला जा रहा है, बट प्रशासन सोच रही है, अगर सोच रहे हुए कि नहीं आंदोलन होगा तभी होगा, तो ये गलत है।
प्रशासन पे दबाव है। हम्म हम्म
आंदोलन से पहले वो कार्रवाई करे और आरोपी को गिरफ्तार करे और कड़ी से कड़ी सज़ा दे और उसकी धन संपत्ति को क्षति पहुंचाया जाए, क्षतिग्रस्त किया जाए।
हम्म
हम बिहार बिहार में घटना, सरकार बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा दे रही है, तो बेटी कैसे बच, बेटी ही नहीं रहेगी तो पढ़ाएंगे किसे?
चूँकि आए दिन बिहार में इस तरह की घटनाएं घट रही है। हम्म हम्म हम्म
जब बेटी बचेगी तब तो पढ़ाएंगे।
हम्म
पूरे बिहार में घटना, सरिया का देखें, यहाँ देखिए, अभी मोतिहारी में घटना घटा।
हम्म हम्म
आए दिन कोई ऐसा दिन नहीं है जो अपराध नहीं हो रहा है।
हम्म
सिर्फ एक दूसरी पार्टी, सरकार एक दूसरे पार्टी पे ब्लेम लगाना ये नहीं है।
हम्म
पार्टी कोई भी हो, कोई भी किसी का भी सरकार हो, जनता को इंसाफ चाहिए।
हम्म
जनता को सुरक्षित महसूस होए कि हम कभी भी रास्ते में जा रहे हैं तो सुरक्षित रहें।
हम्म
बेटी बहन हमारी घर कॉलेज जा रही है, स्कूल जा रही है, वापस घर सुरक्षित लौटे, डर भय नहीं होना चाहिए, सरकार किसी का भी हो।
हम्म
ये नहीं सरकार एक दूसरे पे ब्लेम लगाता रहे, उसका पार्टी वो ऐसे है, इसका पार्टी वो पैसा है, उसको जंगल राज था तो हमारे में जंगल राज नहीं है, ऐसा नहीं होना चाहिए।
हम्म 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 हम्म
किसी का भी पार्टी हो, प्रशासन को टाइट होना चाहिए। मेन प्रशासन है, प्रशासन अगर एक्टिव होगा जनता सुरक्षित होगी।
हम्म हम्म
प्रशासन ऐसा सज़ा दे ताकि आगे आने वाला कोई ऐसा घटना का अंजाम देने से पचास बार पहले सोचे कि हमारे साथ ये होगा अगर पकड़े जाएंगे तो।
हम्म
और कानून चाहेगा तो दुनिया के कहा जाता है कानून का हाथ बहुत लंबा होता है।
बिल्कुल।
कानून प्रशासन चाहेगी तो कहाँ ही भी अपराधी अपराधी कहाँ ही भी छुपा, दुनिया के कोई कोना में छुप जाए, पकड़ निकालेगा प्रशासन, ये तय है।
हम्म दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। हम्म हम्म बिल्कुल।
मैं यही कहूँगा जल्द से जल्द कार्रवाई हो, इसमें विलम्ब ना किया जाए, विलम्ब ना किया जाए, नहीं तो पता चले इसमें नेता अभी आ रहे हैं, दो तीन दिन बाद पता चले मामला सिमट जाए, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आंदोलन होने से पहले प्रशासन को कार्रवाई करना चाहिए, मैं यही कहूँगा। बाकी एसपी साहब से भी आलोक मेहता बात किए थे, और का किए बोले बात किए ये हमें पता नहीं है। सरकार से यही कहेंगे कि एक दूसरे नेता पर ज़्यादा टिप्पणी करने से बेटर है कि अपना काम जिम्मेदारी से पूरे प्रशासन आपको जनता जिता कर भेजती है।
हम्म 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 हम्म
जनता किसी काम को उम्मीद से जिताए। आज जो भी जनता है उम्मीद किस लिए जिताती है नेता को?
हम्म हम्म
अपने रक्षा के लिए, विकास के लिए।
हम्म हम्म
ये नहीं कि दूसरे नेता पे ब्लेम लगाए, फलाने नेता पाँच साल में आपको कुछ नहीं किए तो हम नहीं करेंगे, ऐसा थोड़ी।
हम्म हम्म हम्म
आप देखेंगे बहुत से नेता हैं जो टिप्पणियाँ करते हैं, जो वोट नहीं दिए उसको काम नहीं करेंगे, हमारे पास काम लेकर मत आना।
हम्म हम्म हम्म
बिहार के कुछ दिन पहले न्यूज़ देखे होंगे आप, देखे होंगे, उसमें बोला गया साफ तरीका से स्टेज पे वो बोले कि जो ने हम जाति का नाम लेके बोले, जो वोट नहीं दिया वो काम मेरे पास काम लेकर ना आए।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम्म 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 हम्म
तो वहाँ अगर उस जाति जो वोट उस जिस जाति को बोले वहाँ अगर अपराध होता है तो उस आदमी के नेता के पास लोग कैसे जाएंगे जब वो पहले ही मना कर चुके हैं।
हम्म लोकतंत्र का अपमान है।
ये लोकतंत्र का घोर अपना अपना अपमान है।
जी जी।
उस पर प्रशासन को कार्रवाई उस नेता पे करना चाहिए था।
हम्म बिल्कुल।
और क्या बाद में कार्रवाई हुआ या नहीं हुआ मुझे नहीं पता, बट इतना उसका उनका बयान सुने थे तो वो बयान बहुत लोकतंत्र के हत्या करने का बयान है वो, ऐसा बयान नहीं देना चाहिए।
हम्म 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 हाँ बिल्कुल। नीतू के घर पे हैं और नीतू की माँ से बात करने की कोशिश करेंगे कि नीतू के साथ जो ये घटना घटा, कैसे घटना घटा, जो हत्याकांड हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ। इस वक्त हम नीतू के घर पे हैं और नीतू की माँ है। आखिर ये घटना कैसे घटा
वही तो नहीं मालूम है।
नहीं मालूम है, कुछ बताइए नीतू जो पता चला कि बात की किसी से और बाहर गई।
पते नइखे कब गइली कब ना।
आपको नहीं मालूम था?
ना।
बता कर घर से नहीं गई थी कि हम बाहर जा रहे हैं, पढ़ने जा रहे हैं या कहीं जा रहे हैं?
ना। ना। ना।
नहीं बता के गई। आप लोगों को कब पता चला कि वो घर पे नहीं है?
सो सुतल रही जा उठनी जा त।
दोपहर में सो रहे थे और शाम जब जब उठे तब पता चला।
हाँ। क पता तखनियो ना चला।
हाँ।
सानी पानी गोत लेनी गाय उ के तब घर आंगन में देखे लगनी त ना मिलली।
हाँ हाँ।
पता करे लगनी।
हाँ।
अगल बगल त हइये नइखी मोबाइल पर फोन धरावत त स्विच ऑफ बतावता।
हाँ। हाँ। तब आप लोग को घबराहट हुआ। तब जो है से आप एक दिन कब ये घटना कब घटी?
सत्ताईस तारीख।
सत्ताईस तारीख की घटना घटा और सत्ताईस तारीख की जब घटना हुआ तो सत्ताईस पूरा दिन तो आप खोजने में बीत, बीत गया,
खोजते खोजते शाम हो गया हाँ।
शाम हो गया। प्रशासन को कब सूचना दी आप?
उनतीस तारीख के सुबह में।
उनतीस तारीख को दिए, मतलब अट्ठाईस तारीख तक भी खोजते रहे आप।
हाँ हाँ अपना से।
अट्ठाईस तारीख को पूरा खोजे, जब नहीं मतलब मिली तब फिर उनतीस तारीख को आप इंद्रपुरी थाना में गए। आपका थाना कहाँ इंद्रपुरी है, तो वहाँ आप लोग सूचना दिए।
इंदरपुरी।
उसके बाद जो है से तलाश मैंने जारी रहा। फिर कब उसका बॉडी मिला?
तीस तारीख के।
तीस तारीख को, दूसरे दिन। क्या कहेंगे, क्या चाहती हैं आप?
जे कइले बा ओकरा सजा चाही न्याय चाही आउ का।
न्याय चाहते हैं। तो नीतू की माँ है और जिस तरह से घटना घटा है नीतू के साथ काफ़ी दर्दनाक है, काफ़ी दुखद है और चाहती है नीतू की माँ कि उसको न्याय मिले और जो इस घटना में जो लोग संलिप्त हैं उनको उनके साथ जो है से प्रशासन कार्रवाई करे, कानूनी कार्रवाई करे। तो बिहार की जो हालात है, जो स्थिति है, बहुत बद से बदतर होते जा रहा है। जैसे नबीनगर की घटना घटा और उसके तुरंत बाद यहाँ जो रोहतास ज़िले के इंद्रपुरी थाना क्षेत्र में ये मीठोपुर गांव है, यहाँ घटना घटा है और लगातार न जाने कितना ये घटना इस तरह के घट रहा है। अब उस अब उस, उसकी जानकारी आपको हम बताते रहेंगे, लेकिन हमें हम चाहते हैं कि नीतू को न्याय मिले और उसको जो उसके साथ जो घटना घटा है उसके साथ जो दोषी है उस पर कानूनी रूप से कार्रवाई हो। साथियों, जैसा कि हमने बात करने की कोशिश की, नीतू के पिताजी से भी मैंने मिला और उनके जो माता जी है उनसे भी मिला और जो उनके जीजा जी हैं उनसे भी बात करने की कोशिश किया। नीतू के साथ जो घटना हुआ काफ़ी दर्दनाक है, काफ़ी जो है से निंदनीय है और इस घटना को लेकर के जो है से पूरा बिहार जो है से शोक में है और सभी जगह से लोग जो है इस पर कमेंट करने लगे हैं, लोग इस पर इस पर इसकी आवाज़ उठने लगी है। ये नीतू का गांव है और बगल में सारे लोग नीतू के गांव के ही महिलाएं हैं। तमाम दर्शकों से मेरा आग्रह है नेशनल जनमंच को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर जरूर करें। हमारी बातचीत कैसी लगी कमेंट करके बताने का काम करेंगे। सभी दर्शकों को नेशनल जनमंच देखने के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।
साथियों, national janmanch को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन की घंटी को बजाएं।